एक इटालियन विलेज में दो कजिन रहते थे, Pablo और Bruno. दोनों बहुत ही बड़े सपने देखते थे और विलेज के सबसे अमीर आदमी बनना चाहते थे। Pablo और Bruno बहुत ही हार्ड वर्किंग और समझदार भी थे। उन्हें बस एक अपॉर्चुनिटी की तलाश थी और एक दिन उन्हें वो अपॉर्चुनिटी मिल भी गई। उस विलेज को दो लोगों की जरूरत थी जो पास की रिवर से पानी भरकर ला सके और ये काम Pablo और Bruno को दिया गया। गाँव वाले उन्हें एक बकेट पानी के लिए एक पेनी पे करते थे। Bruno को लगता था कि मेरा सपना पूरा होने वाला है, लेकिन Pablo अभी भी थोड़ा कंफ्यूज था। उन हैवी बकेट्स को उठाने की वजह से Pablo के हाथ बहुत ही दर्द करने लगे थे। इसीलिए Pablo पानी भरने के अलग अलग तरीके सोचने लगा और उसे एक बहुत ही अच्छा आइडिया आया और उसने Bruno से कहा, भाई मेरे पास एक आइडिया है, ये हर रोज बकेट उठाने से अच्छा है हम रिवर से अपने गाँव तक एक पाइपलाइन डाल दे, जिससे ये बकेट भरने की झंझट ही ना रहे। लेकिन Bruno को इस आइडिया में कोई भी दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि उसे काम के इंस्टेंट पैसे जो मिलने लगे थे। इसीलिए उसने Pablo को इग्नोर किया और ज्यादा पैसे कमाने के लिए वो ज्यादा बकेट भरने लगा। लेकिन Pablo ने अपने प्लान पर धीरे धीरे वर्क करना स्टार्ट कर दिया। वो आधे दिन बकेट्स भरता और बाकी के टाइम पर पाइपलाइन बनाने का काम करता। उसे पता था कि ये काम बहुत ही मुश्किल होगा और ऐसा करने से उसकी इनकम भी कुछ टाइम के लिए बहुत कम हो जाएगी। वो ये भी जानता था कि पाइपलाइन बनाने में कम से कम एक दो साल लग सकते हैं, लेकिन उसे अपने आइडिया पर पूरा भरोसा था, इसीलिए उसने पाइपलाइन के लिए काम करना जारी रखा। कुछ महीने बाद Bruno और गाँव वालों ने उस पर हंसना शुरू किया, क्योंकि एक दो महीने में कुछ खास काम हुआ नहीं था, इसीलिए गाँव वाले उसे Pablo दी pipeline मैन कहकर उसका मजाक उड़ाते थे। और दूसरी तरफ बकेट भरने वाले Bruno की इनकम डबल हो चुकी थी। वो बड़ा घर खरीद चुका था, उसकी लाइफस्टाइल बदल चुकी थी। अब वो नई नई चीजें खरीदता था, जिसकी वजह से गाँव वाले उसे मिस्टर Bruno कहकर बुलाते थे। Bruno जब वीकेंड्स पर मजे करता तब भी Pablo pipeline के लिए खुदाई का काम करता था। Pablo का काम बहुत ही मुश्किल था, इसीलिए वो हमेशा अपने आप को रिमाइंडर देता कि आज के सेक्रीफाइस की वजह से ही उसका कल का ड्रीम पूरा होगा। Pablo को पता था कि शॉर्ट टर्म का पेन लॉन्ग टर्म का गेन होता है, इसीलिए वो डे बाय डे पाइपलाइन बिछाने का काम करता रहा। कुछ महीनों बाद Pablo की आधी पाइपलाइन बन चुकी थी, जिसकी वजह से उसे पानी भरने के लिए अब बस आधे रास्ते तक ही आना पड़ता था। इससे उसका काफी टाइम बचने लगा और वो पाइपलाइन बनाने को ज्यादा टाइम देने लगा। कुछ महीनों बाद Bruno ने रियलाइज किया कि रोजाना इतनी बड़ी बकेट उठाने से उसका शरीर अब पूरी तरह से थक चुका था। अब वो पहले जितना पानी नहीं ला सकता था, जिसकी वजह से वो बहुत परेशान रहने लगा और लोग उसे Bruno द बकेटमैन कहकर बुलाने लगे। और इस तरफ महीने गुजरते गए, पर Pablo ने अपनी पाइपलाइन पर काम जारी रखा और देखते ही देखते कुछ ही साल में Pablo ने पाइपलाइन कंप्लीट कर ली। अब वो बकेट उठाने की जगह पाइपलाइन से गाँव वालों को 24/7 फ्रेश पानी देता था, जिससे Pablo पहले से बहुत ज्यादा कमाने लगा था। अब सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि अगर Pablo काम नहीं भी करता, यानी अगर वो सो रहा हो, पार्टी कर रहा हो या कहीं घूम फिर रहा हो, तब भी वो कमाता था।
दूसरी तरफ Pablo की पाइपलाइन की वजह से Bruno द बकेट मैन बेरोजगार हो चुका था, क्योंकि गांव वालों को जब चाहे तब और जितना चाहे उतना पानी Pablo की पाइपलाइन से मिल जाता था। अब जरा रुकिए और सोचिए कि आप एक बकेट कैरियर है या एक पाइपलाइन बिल्डर। कि आपको पैसे कमाने के लिए Bruno द बकेट मैन की तरह हर दिन काम पर जाना पड़ता है या Pablo दी पाइपलाइन मैन की तरह कुछ टाइम के लिए बहुत मेहनत से काम करना पसंद करोगे, जिससे जब आप सो रहे हो तब भी आपको पैसे मिलते रहे। इस बकेट केयरिंग वर्ल्ड में हमें यही सिखाया जाता है कि अगर आपको ज्यादा पैसे कमाने हैं तो आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ज्यादा बकेट्स उठानी पड़ेगी, अपने टाइम को ज्यादा से ज्यादा ट्रेड करना होगा, जो सच नहीं है। ऑथर कहते हैं कि अगर आपको रिच दिखना है तो आपकी जितनी भी इनकम हो उसे खर्च कर दो और आप रिच इंसान दिखोगे। लेकिन अगर आप वेल्दी होकर Financial Freedom पाना चाहते हो तो अपने पैसों को सेव करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि वेल्थ वो पैसा होता है जो कभी स्पेंड नहीं किया जाता। आप किसी भी इंसान को देखकर ये नहीं बता सकते कि वो वेल्दी है या नहीं, क्योंकि वेल्थ हिडन होती है। हेल्थ और वेल्थ दुनिया की दो ऐसी चीज है जिसमें आपकी दिलचस्पी हो या ना हो, वो आपकी लाइफ को इम्पैक्ट करते ही है। हेल्थ की बात करें तो आज मॉडर्न साइंस ने बहुत तरक्की की है। हमारे पास कई बीमारियों का इलाज है। साइंटिफिक स्टडीज से पता चलने लगा है कि ह्यूमन बॉडी वर्क कैसे करती है, ह्यूमन बॉडी के लिए क्या सही है क्या गलत। हेल्थ प्रॉब्लम्स के लिए हमारे पास डॉक्टर्स है, लेकिन वेल्थ प्रॉब्लम को लेकर किसकी एडवाइस लेनी चाहिए वो हमें नहीं पता। लोग ये भी नहीं जानते कि पैसा काम कैसे करता है। लोग आज भी इन्वेस्टिंग से डरते हैं और आज भी फाइनेंशियल लिटरेसी ना होने की वजह से लोग कर्जे में फंसते जाते हैं। आज के टाइम में नॉर्थ अमेरिकन्स बाकी सभी कंट्रीज के कंपैरिजन में सबसे ज्यादा काम करते हैं, इवन जापानीज लोगों से भी ज्यादा, लेकिन फिर भी उनका consumer debt all time high है। वहाँ ज्यादा पैसे कमाने के लिए लोग दो दो तीन तीन एक्स्ट्रा जॉब करते हैं। बट ऐसा क्यों? जब एक बकेट मैन बनना इतना ही खराब है तब भी क्यों ज्यादातर लोग इसी लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं? वेल, उसका आंसर हमारी अपब्रिंगिंग में है, क्योंकि सोसाइटी, टीचर या पूरा एजुकेशन सिस्टम हमें सिर्फ यही सिखाता है कि आपको एक Bruno द बकेट मैन कैसे बनना है, एक सिक्योर जॉब कैसे लगानी है, लेकिन कोई भी आपको Pablo दी पाइपलाइन मैन की तरह सोचना नहीं सिखाता। आप सोच रहे होंगे जिनकी हाई पेइंग जॉब होती है वो तो बाकियों से खुश रहते होंगे, बट ऑथर कहते हैं कि ये सिक्योर और ड्रीम जॉब सिर्फ एक इल्यूजन है। आपकी सैलरी चाहे कितनी भी ज्यादा क्यों ना हो, जब तक आपको पैसे कमाने के लिए अपना टाइम सेल करना पड़ेगा तब तक आप इस बकेट कैरिंग वर्ल्ड में ही फंसे रहोगे। डेरिल स्ट्रॉबेरी एक बहुत ही सक्सेसफुल बेसबॉल प्लेयर थे जो सिर्फ बेसबॉल खेलकर हर साल फाइव मिलियन डॉलर तक कमाते थे और अलग अलग ब्रांड डील्स और पर्सनल ब्रांड से जनरेट होने वाली इनकम मिलाकर उन्होंने अपने फोर्टीथ बर्थडे से पहले ही हंड्रेड मिलियन डॉलर अर्न कर लिए थे। अब आप सोचेंगे कि इतने पैसे मिलने के बाद तो उन्हें कभी कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं आई होगी, लेकिन ऐसा नहीं था। स्ट्रॉबेरी को बेसबॉल से सस्पेंड करने के बाद उनके पास कोई इनकम सोर्स नहीं था और कुछ टाइम बाद पता चला कि उनके पास अपनी वाइफ और तीन बच्चों को सपोर्ट करने तक की भी कोई सेविंग नहीं है। तो अब सवाल यह आता है कि उनके हंड्रेड मिलियन डॉलर का हुआ क्या? वेल, उन्होंने वो खर्च कर दिए। महंगे घर, स्पोर्ट कार्स, लग्जरियस लाइफ और ड्रग्स अल्कोहल से उनकी सारी वेल्थ खत्म हो गई।
वहीं दूसरी तरफ एक छोटे से टाउन में मार्गरेट और डोनेल नाम की एक स्कूल टीचर रहती थी, जो पिछले पचास साल से एक ही स्कूल में पढ़ा रही थी, जहां उनकी सैलरी बस कुछ हंड्रेड डॉलर ही थी। लेकिन जब सौ साल की एज पे उनकी डेथ हुई तो पता चला कि उनकी net worth almost two million dollar थी। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, इतनी लो इनकम वाली एक औरत कैसे एक मिलियनर बन सकती है? आइडिया बहुत ही सिंपल है। मार्गरेट अपनी लो पेइंग जॉब में भले ही छोटी बकेट्स कैरी कर रही थी, बट साथ वो हर मंथ कंसिस्टेंटली अपनी थोड़ी सी इनकम का कुछ अमाउंट स्टॉक्स में इन्वेस्ट करती थी, जिससे उनकी एक लॉन्ग टर्म pipeline बिल्ड हो रही थी। वहीं डेरिल स्ट्रॉबेरी ने बड़ी बड़ी बकेट्स कैरी करके मिलियंस ऑफ डॉलर में अर्न करने के बाद भी अपनी pipeline बिल्ड करने के बारे में कभी नहीं सोचा। लोगों की लाइफस्टाइल, उनकी इनकम, हेल्थ, एजुकेशन जैसी कई अलग अलग चीज़ों पर रिसर्च करने के बाद साइकोलॉजिस्ट को पता चला है कि सबसे ज़्यादा खुश वो लोग थे जो अपनी लाइफ खुद कंट्रोल कर रहे थे। कहते हैं मनी डजेंट बाय हैप्पीनेस, जो सच भी है कि आपकी खुशी पैसों पर डिपेंड नहीं करती, पर उससे मिलने वाले फ्रीडम पर डिपेंड करती है। 1440 से पहले जितनी भी बुक्स लिखी जाती थी उन्हें हाथ से लिखा जाता था। एक घंटे के रिजल्ट के लिए इंसानों को पूरे एक घंटे के लिए काम करना पड़ता था और एक बुक को पब्लिश करने में सालों लग जाते थे। लेकिन फिर गुटनबर्ग ने दुनिया का सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस बनाया और 100 घंटे का काम मशीन के लेवरेज से सिर्फ एक घंटे में पूरा हो जाता था। इसी तरह कंपनीज के सीईओ अपने काम के लिए एम्प्लॉइज को हायर करके उनके टाइम का लेवरेज लेते हैं। मान लीजिए आपको एक रेस्टोरेंट ओपन करना है तो आप एक डिश वॉशर, वेटर और शेफ का काम अकेले नहीं कर सकते। आप एक टाइम पर एक ही काम कर सकते हो, लेकिन जब आप एम्प्लॉइज को हायर करते हो तब आप उनके टाइम का लेवरेज लेते हो, जिससे एक ही टाइम पर आपके कई सारे काम हो रहे होते हैं। और आज हमारे पास लेवरेजिंग का सबसे बेस्ट टूल है इंटरनेट। आज के टाइम पे pipeline बिल्ड करने के लिए आपको रिवर से पानी लाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे बैठे जब चाहे तब काम करके इंटरनेट की हेल्प से अपनी pipeline बिल्ड कर सकते हो। यहाँ आप कंटेंट क्रिएट करके करोड़ों लोगों तक अपनी बात पहुँचा सकते हो। आप अपना खुद का e-commerce स्टोर बिल्ड कर सकते हो, जो बिना आपके इन्वॉल्व हुए 24 बाई सेवन ओपन रहेगा, जहाँ कस्टमर्स कभी भी आपकी वेबसाइट पर आकर आपके प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं। इसे ऑथर ई pipeline कहते हैं, जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की सबसे बेस्ट pipeline है। अब आप चाहे सो रहे हो या वैकेशन पर हो, ये pipeline आपके लिए पैसे जनरेट करती रहेगी।